कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी देश में तो चुनाफ की तैयारियों में जूटे ही हैं वहीं वो विदेश में रह रहे हैं भारतियों को भी लुभाने की रणीदी बना रहे हैं इसी मदे नजर राहूल 24 और बच्चेस अगस्त को दो दिन के लंदन दौरे पर जाने वाले हैं लेकिन इससे पहले ही उनके दौरे को लेकर विवात हो गया कहा जा रहा है कि जिस अहम कारिक्रम में वो जाने वाले थे आयोजे को निवह प्रोग्राम ही रद कर दिया है जिसक यूके के कई राज देता हूँ और प्रमुख भारतिय व्यवसायों को भी न्यौता भीजा गया था लेकिन अब संगठन के प्रमुख लंदन में भारतिय मूल के रामी रांगेर और बैरोने स्वर्मा ने राहुल गांधी को दिया न्यौता रद कर दिया है कंसरवेटिव फ्रेंड्स ओफ इंडिया अब इस कारिक्रम को आयुजद नहीं कर रहा है वह इस कारिक्रम के रध होने के पीशे कॉंग्रेस ने बीज़ेपी का हाथ होने की बात कही है इंडियन ओवर्सीज कॉंग्रेस यूके के अध्यक्ष कमल धालिवाल ने आरूप लगाया कि कंसरवेटिव फ्रेंड्स ओफ इंडिया इसलिए या कारिक्रम नहीं कर रहा क्योंकि उसके उपर बीज़ेपी की तरफ से दबाव वराया कया है उन्होंने कहा कि कंसरवेटिव फ्रेंड्स ओफ इंडिया के बैरोने स्वर्मा और वित्मंत्री अरुण जेटली बहुत अच्छे दोस्त हैं जब प्रधान मंत्री नेरेंदर मूदी अप्रल में लंदन आये थे उस वक्त भी उन्होंने वेरोने स्वर्मा के सभी कारिक्रमों में शिर्कत की थी। ऐसे में समझा जा सकता है कि BJP के दबाफ में ही राहुल गांधी को रोकने के लिए उनके कारिक्रम को रद कराया गया है। आपको बता दे कि राहुल गांधी 24 और 25 अगस्त को दो दिन के लंदन दोरे पर जाने वाले हैं। इस दोरान वो कहीं व्यापारियों से मुलाकात करेंगे, साथी भारते समुदाय को भी संबूदित करेंगे।